हेलो फ्रिंट्स वेलकम टू माई चनल फ्रिस देखिए आज मैं आपको ये छोटी सी बेबी बुटी बताने वाली हूँ बहुती इजी बनाने में भी है और बहुती जल्दी बन जाता है इसमें आपको उन भी बहुत कम लगेगा आप अगर 25 ग्राम उन लेती है तो उसमें आ प्रिंट्स से थ्री मंत बेबी केर नापका ये जूती है आपको इससे बड़ा बनाना होगा तो आप बस थोड़े से फंदे और एक्स्रा कर सकती है तो ये बड़ा बन जाएगा और ये तीन मेहने के बच्चे के हिसाब से है तो ये इस तरह से इसका ये पैर का हिस्सा और तो ये मैंने इसको बेबी उल से बनाया है और दस नमबर की सलाई से बनाया है बहती इजी है तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं तो ये मैंने जो उन है बेबी उल लिया है जैसा कि मैंने बताया है मैंने इन दो कलर में बनाया है आप अपने मन पसंद किसी भी दो क अब इसको हम उल्टा उल्टा बीनेंगे मैं उल्टी बीनाई कर रही हूं तो यह देखिए इस तरीके से इसको हम बीनते हुए टोटल सारे फंदे उल्टे-उल्टे बिन लेंगे इस तरीके से पूरी सलाई और यह लास्ट वाला फंदा ऐसे सीधा इसी तरह यह भी पूरा बिन लेंगे पहला फंदा उतार के पहली बार मैंने पहला फंदा नहीं उतारा था लेकिन दूसरी बार हमने उतारा है किनारी के फंदे उतारने से आपको सिलाई करना इजी हो जाएगा तो ये सारे फंदे देखें, टोटल जो 36 फंदे में रहे हैं, इसको हम उल्टा उल्टा ऐसे दिन लेंगे, तो ये मेरी सेकंड रो है, ये दिखें, मैं इसको पूरा बिंग के दिखा दे रही हूँ, जिससे कि अगर फंदे का कोई भी कन्फ्यूजन होता है, तो आप काउंट कर सकें, तो ये दिखें, इस तरह से ये लास्ट वेन है, तो अब इसी तरह से दोनों तरब से बिंगते हुए, देखें, एक लाइनिं हो गई है, इसी तरह से बिंते हुए, मैं टोटल 10 लाइनिंग इसको कर लोगी, ये जो हमारा उल्टा-उल्टा है, इसको मैं टोटल 10 लाइनिंग, यानि कि 2 सलाई हो गई है, टोटल 20 सलाई बिंगना है, यानि 18 सलाई मैं इसको अभी और बनाऊंगी, तो इस तरह से करने के बाद ये हमारा एक साइट का ये जो बेस है ये कम्ट्रीट हो जाएगा तो ये टोटल दस लाइनिंग हमारी आने चाहिए ये देखिए एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नो दस तो ये इतना हम बिल लेंगे इसके बाद हमारा ये वाला पोर्शन बनेगा ये देखिए ये दोनों तरब से मैंने दस दस लाइने पूरी कर ली है यानि टोटल बेस सलाई देखिए इधर भी एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नो दस और इस साइड में भी देखिए एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नो दस यहां से हमने बिना ये स्टार्ट किया और दोनों तरफ से हमने दस-दस लाइनिंगे कम्प्लेट कर ली है यानि बेस सा लाइन अब यह देखिए यह हम बनाएंगे इसका यह जो पार्ट है तो इसके लिए यहीं से अब हम अपना यह जो सेकेंड कलर है आप जो भी कलर आप यूज करती है उस कलर में इसको बना सकती है तो अब मैं इस कलर को इसमें एड कर लूँगी और इसको अब हम यहां से बिनना स्टार्ट करेंगे तो आप चाहें तो लास्ट फंदे को ही बिन लीजे दूसरे कलर से नहीं तो आप यहां से देखिए बिनेंगे हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, 10, 11, 12, 13, देखिए यह 13 फंदे हमने बिन लिये अब यह 14 फंदा ऐसे उतार के उन कर लेंगे पीछे और इसको पलट देंगे सलाई को और अब यह फंदा उतार लेंगे जो हमने पहले उतारा है जो डार कलर है और फिर से यह 13 फंदे हम बिन ले जाएंगे लास्ट वाला फंदा सीधा देखे अब एक बार फिर से इसी कलर को बीनेंगे तो यह देखे पहला फंदा उतार के यह हो गया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा और जो पिछली बार हमने यह फंदा उतारा था इसको भी अब हम बिन लेंगे चौदा और यह पंद्रहमा फंदा जो है इसको उतार के उन पीछे कर लेंगे और फिर से यह पूरा पंदा हम लाइट कलर से बना लेंगे यह देखे इस तरीके से यह आया अब डार कलर लगाएंगे और यह पूरा हम बिन ले जाएंगे यहां तक जो हमने उतारा था और अब इसके आगे भी यह देखे लास्ट वाला पंदा सीधा और फिर इधर से भी यह हम पूरा बिन लेंगे और झार क्यों पूरा बिन ले ऑाला थाला पंदा झाल झाल यह देखिए इस तरीके से अब फिर से हम लाइट कलर लगाएंगे देखिए दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा तेरा फंदा बीना, चौदावा फंदा उतार के उन पलट देंगे और फिर से इसको उतार लेंगे और फिर यह पूरे फंदे जो हमने बीने है तेरा फंदे इसको फिर से बिन लेंगे लास्ट बाला फंदा सीथा फिर से पला पंदा उतार के देखिये देखे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, ये भी बिन लेंगे, चौदर, और ये पंद्रह हमाँ पंदा उतार के उन पलट लेंगे, और इसको हम फिर इसको उतार लेंगे, और पूरा फिर से चौदर पंदे जो इस बार हो गए है इसको हम ये लाइट कलर से उल्टा-उल्टा बना लेंगे, ये देखिए, इसी तरीके से अब यहाँ से ये रेड लग जाएगा, इस तरीके से देखिए, ये दो लाइनिंग मैंने बना ली है, टोटल देखिए, एक, तो, तीन, चार, पांच, च्छे, छे लाइनिंग ये है, अब ये माँने दो बना लिया है, चार और करने के बार फिर हम इसके आगे बनाएंगे, इस बार रेट कलर से पूरा हम बिंते जाएंगे, बीच में देखिए, दो लाइनिंग क्रीम कलर की है, एकacción की रैनिंग रेट कलर की है, इस तरीके से एक यह और जब हम रेट कलर लगाएंगे तो यह पूरा यहां से लेके यहां तक बिनते जाएंगे फिर रिपीट कर लेंगे टूटल लास्ट तक और फिर हम लाइट कलर से इतना पना लेंगे तो यह छे लाइनिंग कम्प्रीट करने के बाद फिर हम इसके आगे की बिनाई कर कि अब इसका काम नहीं है तो इसको हम थोड़ा बड़ा सा जी लेते हैं और वादार कि के यहां और अब हम ये सारा फंदा बीनेंगे, बीच में कोई गैपिंग नहीं रखेंगे, बीनते हुए टोटल जैसे नीचे हमने 10 लाइनिंग की है, वैसे ही 10 लाइनिंग हम कर लेंगे, तो ये देखे, इस तरह से ये उन भी मैंने फसा लिया है, यहां का मैंने नहीं फसा लिया है, तो इसको मैं बाद में सुई से या क्रोशिया से फसा लोगी, तो अब देखे, इसको हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे, अब ये रेड वाला, जैसे ये इतना हमने बनाया है, वही इतना यहां पे भी हम इसको कंप्लीट कर लेंगे, तो ये हमारा पूरा तयार हो जाएगा, यहां पे मैंने इसको देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, नौ लाइनिंग ये राइट साइट पे है, दस लाइनिंग मेरी रॉंक साइट से है, जहां से हमने स्टार्ट किया था, तो अब दस्वी लाइनिंग मैं इसमें नहीं बनाऊंगी, मैं इसका सारा फंदा बंद कर दूंगी, तो बंद करने के लिए ऐसे ही उल्टा-उल्टा हम बिनेंगे और दो का एक, दो का एक इसको हम इस तरह से कर लेंगे, इसको बहुत टाइट या लूज मत रखिएगा, नौर्मली जैसे हम बिना ही कर रहे हैं, बस देखिए, इस तरीक यानि इसी तरीके से कम्प्लीट हो जाएगी, यह दिखिए, यह खतम हो गया हमारा, तो इसको हम ऐसे टाइट करके, ओन यहां का कट कर देंगे, यह इस तरीके से, देखिए, यह हमारा इस तरह से प्यार का पोर्शन बनके टोटल तयार है, और अब हम इसकी सिलाई करेंगे, तो इसके पहले मैं इसको जरा नाप के आपको दिखा देती हूँ, अगर देखिए, इसकी लंबाई जो है, जो एक तम मिड में आएगा, यहां यह दिखिए, यह 16 cm है, और इसकी जो चौड़ाई है, यह भी लगभग यह दिखिए, 17 cm है, तो इस तरीके से, यह हमारा पैर बनके तयार है, दूसरा वाला, दोनों एक ही जैसा बनेगा, कोई अंतर नहीं है, और अब हम इसकी सिलाई करेंगे, तो यह दिखिए, इसको हम सिलने के लिए सबसे पहले दिखिए, यह जो हमारा यह पोर्शन है, यह, तो अब यहां पे दिखिए, यह, एक क्रीम लाइनिक का जो दू लाइनिक है और यह रेड़, इसको हम छोड़ देंगे, तो इसमें से देखिए, यह एक, ऐसे फसा यह दिखे, यह ऐसे ऐसे एक एक बीच में से ऐसे यह ले लिजी ए फिर यह और यह देखे यह इसको लेंके हम इस तरह से उन कब दो इसको हम अच्छे से ताइट से यह इसको नोट लगा देंगे खुब अच्छे से इसको टाइट कर दीजिए ताकि यहां पर यह थोड़ा सा बूट का शेप लेले सिकन आ जाएए देखे ऐसे और अब हम इसकी सिलाई कर लेंगे तो इसमें यह देखिए इनको ऐसे बराबर में आप रखिए और यहां से इसको पहले यह देखिए अंदर वाला यह जो दोनों पोर्शन है इसको लेके अच्छे से खीच लीजिए और यह जो हमने पंदे उतारे थे पहले वाले उसी का यह देखिए यह अंदर वाला पोर्शन जो अंदर की तरफ है यह ऐसे इसको लेके हम सारा सिल यह देखिए अंदर की तरफ चो है इसको मैं पूरा ऐसे करके से ले रही हूं आप चाहें तो दोनों पकड़के सिल सकती है आप इधर का भी अपflow का जाहें तो इसे इसे आप यह द चाहें दो ए इधर कल दो दो बिदुद्शे से हैं अधे का आप यहां से लेकर यहां तक हम इसको भी सिल लेंगे तो यह मैं पहले इस से ऐसे कर लेती हूँ और ये वाला मैं यहाँ पे कट करके हटा दूँगी बाद में अगर आपका ये उन कम पड़ता है तो आप इसी में आगे इसमें जोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक हमको पूरा सिलाई करना है तो इसको भी देखिए एक तरब से ये जो फंदे पड़े हैं और एक तरब से जो ये हमने फंदे उतारे हैं इसको भी हम सिलते जाएंगे और जितने भी उन है इसको हम फसाते चले जाएंगे तो इस तरह से देखिए इसको पूरा ये देखिए ऐसे ये फस जाएगा और इस तरीके से यहां से लेके यहां तक पूरा हम सिल देंगे ऐसे आप करिएगा तो यह जो हमारे उन के टुकड़े निकले हुए हैं यह भी इसी में फस्ते चले जाएंगे इस तरह से देखिए तो इसको पूरा मैं सिल लेती हूँ पहले यह दिखिए यह मैंने सिल लिया है इसको मैं बाद में फसा दूँगी अभी ऐसे कर लिजिए आप क्रोश्या से इसको ऐसे करके अंदर के तरफ ऐसे खिर देंगी तो यह फस जाएगा तो बहुत इजी होता है कोई दिकत नहीं है बस थोड़ा सा ऐसे लेके कहीं से भी ऐसे क्रोश्या से आप इसको फसा दीजे तो देखिए यह फस क्या मैंने यहां तक जिता मेरा उन था सिलने के बाद ऊपर यहां से नौट लगा कि यहां से यहां तक सिल दिया है ताकि यह नौट बीच में रहे और यह देखिए अब हम इसको सीधा कर लेते हैं यह देखिए रौंग साइड से ऐसे है यह तो इसको हम सीधा कर लेंगे ये इस तरह से तो ये देखिए ये हमारी सीधी साइड हो गई ये आप चाहें तो ऐसे पूरा इस तरह से लंबा सा पहना ये या आप इसको ऐसे रोल कर दीजिए तो ये हमारी बूटी इस तरह से तयार हो जाएगी ये देखिए ये इसका प्रॉपर शेप है और ये इस तरह से सिलने के बाद देखें मैंने इसमें cotton डाला है तो इस तरह से ये जब प्यार में आएगा तो ऐसे इसका शेप आजाएगा तो ये दिखें इस तरह से ये तियार है और मुझे उमीद है कि आपको जरूर पसंद आएगी अगर आपको पसंद आती है तो आप किया है तो जरूर करिएगा मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई रिजाइन के संग तब तक के लिए बाए